नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Arnav education point में। आपके लिए लेके आया हूँ डेढ़ मिनट का वीडियो, जिसमें कि मैं आपको stenographer की सैलरी के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको बता दूं, जो stenographer होता है उसका ग्रेड पे छत्तीस सौ होता है, पे बैंड नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ होता है और लेवल दस होता है। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं प्रोबेशन पीरियड के दौरान stenographer की सैलरी के बारे में। दोस्तों प्रोबेशन पीरियड के दौरान stenographer को तेईस हज़ार सात सौ रुपये फिक्स मिलते हैं हर महीने, लेकिन इसमें से दस परसेंट एन पी एफ का कट जाता है। तो दोस्तों प्रोबेशन पीरियड के दौरान stenographer की नेट सैलरी होगी इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये हर महीने। अब दोस्तों बात करते हैं कि प्रोबेशन पीरियड पूरा होने के बाद stenographer को क्या सैलरी मिलती है। दोस्तों जब प्रोबेशन पीरियड पूरा हो जाता है उसके बाद में उसको पहले वर्ष बेसिक सैलरी मिलती है तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये हर महीने। इसके अलावा उसे कई भत्ते भी मिलते हैं, जैसे कि महंगाई भत्ता जिसे कि डीए कहा जाता है और वो वर्तमान में सत्रह परसेंट है। इसके अलावा एच आर ए यानी मकान किराया भत्ता, जिसकी दो रेंज है, आठ परसेंट और सोलह परसेंट। आठ परसेंट जो छोटे शहर और गांवों के लिए होता है और सोलह परसेंट बड़े शहरों के लिए होता है। बेसिक सैलरी में जब इन भत्तों को मिला देते हैं तो ग्रॉस सैलरी तैयार होती है, जो कि लगभग बयालीस हज़ार रुपये के आसपास होती है जब हम एच आर ए को आठ परसेंट लेते हैं। दोस्तों इस ग्रॉस सैलरी में कई तरीके की कटौतियाँ भी होती है, जैसे कि दस परसेंट एन पी एफ का कटता है। इसके अलावा स्टेट इंश्योरेंस के भी कुछ रुपए कटते हैं। जब दोस्तों ग्रॉस सैलरी में से इन कटौतियों को निकाल देंगे तो नेट सैलरी आएगी, जो कि पहले वर्ष अड़तीस हज़ार रुपये प्रति महीना होगी। और दोस्तों ये नेट सैलरी हर वर्ष बढ़ती भी है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.